चने हलवे का भोग तो मैया को सभी लगाते हैं क्योंकि उनका यह फेवरेट प्रसाद होता है। और आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो चने हलवे की है, जो sujikahalva मैंने बनाया है। ये बहुत ही फ्लफ़ी बना है और बहुत ही सॉफ्ट भी बना है, जिसको मैंने एक परफेक्ट मेज़रमेंट से बनाया है। यदि आप इस तरीके से परफेक्ट मेज़रमेंट से हलवा बनाते हैं तो आपका जो हलवा है वो बहुत ही बढ़िया बनेगा और बहुत ही फ्लफ़ी भी बनेगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने अपना जो हलवा है वो कैसे बनाया है, जिसके लिए मैंने सूजी ली है। सूजी को मैंने इस कप से नाप लिया था और मैंने एक ही कप सूजी ली है। आप मेज़रमेंट कोई भी बना सकते हैं। अब हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में देसी घी डालेंगे, क्योंकि हम जब हलवा बनाते हैं मैया के भोग के लिए तो देसी घी का ही यूज़ करते हैं। घी आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब इसमें सूजी डालेंगे और सूजी को अच्छे से भून लेंगे। सूजी को लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये कढ़ाई में लग जाती है। जब हमारी सूजी भुन जाएगी तो उसका कलर चेंज हो जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा। देखिए सूजी का कलर चेंज हो गया है और ये परफेक्टली जो है भुन चुकी है। इसमें बड़ी अच्छी खुशबू भी आती है जब सूजी भुनती है। तो अब हम क्या करेंगे कि हम जिस आ, कप से हमने सूजी नापी थी उसी कप से हम पानी लेंगे। अब हम तीन कप हम पानी लेंगे और एक एक कप पानी हम इसमें डालेंगे। पहले हम एक कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसे डालते हैं तो अच्छे से मिक्स करना और बड़े आराम से डालें। उसके बाद हम बाकी के दो कप पानी भी इसमें ऐड कर लेंगे। बड़े ध्यान से आपको पानी डालना है, कई बार छींटे जो हैं इसके लग जाते हैं। अब हम उसी कप से एक कप दूध लेंगे और इस दूध में हम फूड कलर जो हम डालते हैं हलवे वाला वो इसमें मिला लेंगे, जो मैंने इस मिला लिया है अच्छे से। आपको इसे दूध में मिलाना है और तब इसके अंदर हलवे के बैटर के अंदर आपको ऐड करना है, जिससे आपके हलवे का कलर भी चेंज हो जाएगा और देखने में भी बहुत ही सुंदर लगेगा। अब इसे चलाते रहना है। अब जो चीनी की क्वांटिटी है वो भी मैंने उसी कप से नाप के ली है। अब हम इसी कप से डेढ़ कप चीनी लेंगे और बिल्कुल परफेक्ट आपका मीठा जो है हलवे के अंदर तैयार होकर आएगा और बहुत ही टेस्टी भी लगेगा। पहले हमने एक कप चीनी डाली और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया और बाकी की जो आधी कप चीनी है वो भी मैंने अब इसके अंदर ऐड कर दी और अच्छे से इसे मिक्स कर लिया। अब हम इसे कम से कम दो से तीन मिनट ही ऐसे पकाएंगे, क्योंकि चीनी अच्छे से घुल जाएगी और हलवा जो है वो भी अच्छे से पक जाएगा। हलवा हमारा लगभग तैयार हो चुका है। सिर्फ हमें दो मिनट ही चीनी डालने के बाद इसको आ, पकाना है। देखिए कितना फ्लफ़ी हमारा जो हलवा है वो तैयार हुआ है। अब हम कढ़ाई को बंद कर देंगे इसी स्टेज पर, क्योंकि थोड़ा सा ठंडा होने के बाद भी हलवा जो है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। देखिए हलवा गर्म है लेकिन हल्का सा ठंडा होने पर भी इतना गाढ़ा हो चुका है। अब चने जो है मैंने पहले से ही उबाल कर रखे हैं, जैसे नॉर्मल चने आप उबालते हैं, आप चाहें तो उबालते वक्त नमक ऐड करें या ना करें, आ, वो आपकी चॉइस है। और उसके बाद मैंने हले हलवे में चने को मिक्स कर दिया है और ये हलवा जो है मेरा प्रसाद का वो बिल्कुल रेडी है। और आप चाहे तो इसमें ऐसे मिक्स ना करके ऊपर से भी हलवे में चने डाल सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इस तरीके से ही भोग लगाया जाता है, तो मैंने इस तरीके से आपको बनाकर दिखाया है। और ये चने हलवे का जो प्रसाद है वो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ्लफ़ी बना था। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे मैया को भोग ज़रूर लगाइएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो thank you friend.